कुट्ता देता है भविश्य का शुब और अशुब संकेत। नमस्कार दोस्तों स्वागत है। आप सभी का फिर से आपके अपने चैनल प्रबीर दास व्लोग पर चलिए आज की विडियो शुरू करते हैं। हमारी संस्कृती में अंध्विश्वास को भी एक खास जगय दी गई है। ऐसा नहीं कि केवल गाव के लोग ही इन चीजों में यकीन रखते हैं। बलकि कई बार शेहर के और खुब पड़े लिखे लोग भी इन चीजों को मानने से इंकार नहीं करते। आपने कभी न कभी अपनों से जरूर सुना होगा कि बिल्ली ने रास्ता कट दिया, यह अशुब है या फिर बिल्ली रो रही है तो ये भी अशुब है। क्या आपने कभी कुट्टों के बारे में सुना है कि कुट्टे का कैसा व्यवहार हमें कैसे भविश्य की सूचना देता है। बहुत सारे लोग डॉग लवा होते हैं तो वही कुछ लोगों को कुट्टों से भयन कर डर लगता है। हिंदू धर्म में कुत्तों का संबंध शनी देव से होता है. इसलिए जो लोग कुत्तों को परेशान करते हैं, उन्हीं शनी देव दंज देते हैं. लेकिन फिलहार जानेंगे कुत्तों के व्यवहार से जुड़े संकेतों के बारे में. कभी कभी कुत्ते अचानक रोने लगत लगते हैं तो कभी बेवजही भौकने या चिलाने लगते हैं. कुत्ते के ऐसे व्यवहार सामान्य नहीं होते, बल्कि इससे शुभाशुब संकेत जुड़े होते हैं. हालां कि कुछ लोग इससे केवल अंधविश्वास का नाम देते हैं तो कुछ लोग आज भी इन संकेत को सच मानते हैं और इस पर भरोसा भी करते हैं. आज जाने कुत्तों से मिलने वाले शुभाशुब संकेत के बारे में. लेकिन उससे पहले अगर आप भी चाहते हैं कि लक्षमी माता का आशिरवाद आप पर बना रहे तो इस वीडियो को लाइक करें, चानल को सब्सक्राइ करें और बेल नोटिफिकेशन को अवश्य दबाए, ताकि हमारी आने वाली हर वीडियो का नोटिफिकेशन सबसे पहले आपको मिल सकें. तो आईए जानते हैं. । कुट्ते का भौकना. कुट्ते भौकते ही हैं क्योंकि यही उनकी भाषा और वानी है. लेकिन अगर कुट्ता अचानक बिना वज़ह के जोर-जोर से भौंकने लगे तो इसे अशुब संकेत माना गया है. क्योंकि कुट्ता ऐसा प्राणी है जो गलत चीजों को आँक ल अगर कुट्टा आपको देखकर अपनी पूंच जोर जोर हिलाने लगे तो इसका मतलब यह है कि कुट्टा आपसे खुश है और यह आपके लिए शुब संकेत है. 3. कुट्टे का खुजली करना जब कुट्टा आपने बदन को खुजलाता है तो कुछ लोग यह समझते हैं कि शायद कुट्टे के शरीर में गंदगी होगी जिस कारण उसे खुजली होती होगी. लेकिन वजह चाहे जो भी यह आपके लिए बहुत शुब संकेत माना जाता है. खास कर अगर सुबह के समय आप किसी कुट्टे को बदन खुजलाते हुए देखे तो यह अच्छा संकेत है जो की धन प्राप्ती की ओर संकेत करता है. 4. कुट्टे के मूह में हड़ी देखना. कुट्टे के मूह में हड़ी देखना भी अच्छा माना जाता है. लेकिन अगर कुट्टा आपके घर में हड़ी गिरा दे तो यह अशुब होता है. 5. कुट्टे का पानी पीना. कुट्टे के पानी पाने से शुब अशुब दोनों ही संकेत जुड़े हैं. अगर आप कुट्टे को साफ पानी पीते देखते हैं तो यह शुब होता है. वही अगर कुट्टा गंदा पानी पीते देख जाते तो इसे अशुब माना जाता है. यह आपकी आर्थिक स्थिती तंग होने या दोर घटना होने का अशुब संकेत हो सकता है यहां मुहया सुचना सिर्फ मान्यताओं और जानकारियों पर आधारित है यहां यह बताना जरूरी है कि प्रबीर दास व्लॉब किसी भी तरह की मान्यता, जानकारी की पुष्टी नहीं करता है किसी भी जानकारी या मान्यता को अमल में लाने से पहले संबंधित विशेशगय से सलाह लें दोस्तों आज की हमारी वीडियो आपको कैसी लगी हमें कमेंट करके बताएं अगर आपको हमारी वीडियो अच्छी लगी तो कमेंट बॉक्स में जै मा लक्ष्मी जरूर लिखें तो दोस्तों मिलते हैं अगली वीडियो में एक नई जानकारी के साथ भगवान आप सब पर कृपा बनाए रखें धन्यवाद